नमस्कार दोस्तों, मैं Ankit Verma एक बार फिर से स्वागत करता हूं आपके अपने channel Ankit Verma ALL HP Notification में। तो दोस्तों, जैसा कि आप थंबनेल पे देख ही चुके हैं कि हिमाचल प्रदेश में जो है बड़ा सड़क हादसा जो है हुआ है। तेरह लोग जो है सवार थे गाड़ी में, तस्वीर आप देख सकते हैं। तो कहां पर ये सड़क हादसा हुआ है पूरी जानकारी आपको इस वीडियो में देने वाला हूं। वीडियो पर एंड तक बने रहिए। अगर आपने अभी तक वीडियो को शेयर नहीं किया है तो वीडियो को शेयर कर दें और Ankit Verma ALL HP Notification को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें, ताकि आप तक हिमाचल प्रदेश की हर नोटिफिकेशन सबसे पहले पहुंच सके। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को जो है शुरू करते हैं। तो देख सकते हैं जो ताज़ा खबर ब्रेकिंग न्यूज़ है कि साईगलू में अनियंत्रित होकर खेतों में लुढ़की जीप, तेरह मजदूर घायल। तस्वीर आप देख सकते हैं गाड़ी की। हिमाचल प्रदेश के डिस्ट्रिक्ट मंडी से न्यूज़ है कि कोटली तहसील के तहत आने वाले साइगलू में शुक्रवार को एक जीप के दुर्घटनाग्रस्त होने से तेरह मजदूर घायल हो गए, जबकि चालक मौके से फरार बताया जा रहा है। घायल मजदूरों में से ग्यारह का सिविल अस्पताल कोटली में, जबकि दो का जोनल अस्पताल मंडी में इलाज चल रहा है। सभी मजदूर पश्चिम बंगाल के रहने वाले बताए जा रहे हैं। उधर मौके पर पहुंचकर पुलिस ने मामला दर्ज कर जांच शुरू कर दी है। जानकारी के अनुसार जो है शुक्रवार सुबह मजदूर टावर लाइन का काम करने आए थे और काम न होने के चलते कटोला से कोटली के लिए जा रहे थे। इस दौरान साइगलू के पास जीप को बैठ बैक करते समय जो है चालक ने गाड़ी पर से नियंत्रण खो दिया। इसी दौरान जो है चालक को जो है छलांग लगाते देख तीन अन्य मजदूरों ने भी समय रहते छलांग लगा दी, जबकि तेरह मजदूर जीप के साथ ही लुढ़कते हुए खेतों में जा गिरे। इसके बाद घायलों को सिविल अस्पताल कोटली पहुंचाया गया। एसपी मंडी शालिनी अग्निहोत्री ने बताया कि फरार चालक की तलाश जो है की जा रही है। उधर जिला कांग्रेस कमेटी के पूर्व अध्यक्ष दीपक शर्मा ने सिविल अस्पताल कोटली पहुंचकर घायल मजदूरों का जो है कुशल क्षेम पूछा। तो दोस्तों, ये थी ताज़ा खबर ब्रेकिंग न्यूज़। अगर आपने अभी तक वीडियो को शेयर नहीं किया है तो वीडियो को शेयर कर दें और Ankit Verma ALL HP Notification को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें, ताकि आप तक हिमाचल प्रदेश की हर नोटिफिकेशन सबसे पहले पहुंच सके। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।